पिछले वीडियो में हमने एक एआई इंजन को ट्रेन किया था जो टेस्ट करता था कि एक वर्ड का सेंटिमेंट हैप्पी है कि सैड है। उसके बाद हमने अपने चैटबॉट का एक ओवरऑल लॉजिक जो था वो डिज़ाइन किया था। इस वीडियो में इस लॉजिक को हम कोड करते हैं। तो हमारे लॉजिक में सबसे पहले था कि हमारा चैटबॉट यूज़र से पूछेगा how are you feeling today. इसके लिए हम टेक्स्ट टू स्पीच में जाते हैं और हम कहते हैं कि ये जो ब्लॉक है स्पीक, इसमें हम जो भी लिखेंगे कंप्यूटर वो बोलेगा। तो हम यहाँ लिखना चाहते हैं hello how are you feeling today. उसके बाद जो भी यूज़र बोलेगा उसको हमें सुनना है, तो हम यहाँ पे स्पीच टू टेक्स्ट में जाके स्टार्ट लिसनिंग का ब्लॉक पुल आउट करते हैं और हम क्योंकि यूज़र बोलेगा तो कुछ एक दो सेकंड बोलेगा, तो हम एक यहाँ पे वेट डाल देते हैं कंट्रोल में जाके वेट फॉर टू सेकेंड्स, और उसके बाद हम कह रहे हैं स्टॉप लिसनिंग। जो भी यूज़र ने बोला वो बाय डिफ़ॉल्ट स्क्रैच कॉग्निमेट्स ये गेट लेटेस्ट स्पीच वेरिएबल में सेव कर देता है। तो अब हम चाहते हैं कि हम जो भी बोला गया है यहाँ सेव हुआ है, हम पता करना चाहते हैं अपना एआई मॉडल यूज़ करते हुए कि क्या वो हैप्पी सेंटिमेंट है कि सैड सेंटिमेंट है। इसके लिए हम टेक्स्ट ब्लॉक्स में एक ये ब्लॉक है what kind of a phrase is, जो भी यूज़र ने बोला। तो ये हम डिटेक्ट कर रहे हैं कि यूज़र ने जो भी बोला जो कि गेट लेटेस्ट स्पीच वेरिएबल में सेव हुआ था, हम अपना एआई मॉडल यूज़ करते हुए पता करना चाहते हैं कि वो फ्रेज हैप्पी था कि सैड था। तो ये जो स्टेटमेंट हमने यहाँ पे बनाया है what kind of a phrase is get latest speech, इसकी आउटपुट या तो हैप्पी होगी या सैड होगी, यानी कि वर्ड हैप्पी या वर्ड सैड होगा, बिकॉज हमने अपने एआई इंजन में लॉजिक यही बनाया था। तो हम नेक्स्ट क्या करना चाहते हैं, हम कह रहे हैं कि अगर हैप्पी होगी तो हमारा चैटबॉट कुछ कहेगा और अगर सैड आउटकम होगी तो हमारा चैटबॉट कुछ और कहेगा। तो सबसे पहले तो हमारे को ये जो पूरा है इसका जो आउटपुट है हैप्पी है कि सैड है, इसको डिटरमिन करने के लिए हम एक और वेरिएबल बनाते हैं। तो हम एक नया वेरिएबल बना रहे हैं जिसको हम कह देते हैं यूज़र इनपुट। तो सबसे पहले तो हम सेट यूज़र इनपुट जो हमारा वेरिएबल है उसको हम सेट कर रहे हैं जो भी इसकी आउटकम होगी।
मैं लॉजिक दोबारा समझाता हूँ। हमारे चैटबॉट ने टेक्स्ट टू स्पीच यूज़ करते हुए यूज़र से पूछा, hello how are you feeling today. फिर यूज़र ने जो कुछ भी बोला उसको गेट लेटेस्ट स्पीच वेरिएबल में स्टोर कर दिया। और फिर हम अपना एआई मॉडल यूज़ करके पता कर रहे हैं कि इस वेरिएबल में जो भी वैल्यू स्टोर थी, क्या वो सैड सेंटिमेंट रिफ्लेक्ट करती थी या हैप्पी सेंटिमेंट। तो इसकी आउटकम जो है वो वर्ड सैड या हैप्पी होगी, और हम कह रहे हैं कि वो जो भी आउटकम है हैप्पी या सैड, उसको इस यूज़र इनपुट में स्टोर कर देना। हम यहाँ पर प्रोग्राम टेस्ट करके देख सकते हैं।
Hello. How are you feeling today?
Happy, तो यहाँ पे ये स्पीच डिटेक्ट हो गई, मैंने कहा हैप्पी, और ये स्टार्ट लिसनिंग वाला यूज़ करते हुए कंप्यूटर ने उसको ठीक रिकग्नाइज किया है हैप्पी। अब इस गेट लेटेस्ट स्पीच वेरिएबल में क्या स्टोर हुआ है, अगर हम ये देखना चाहते हैं तो हम स्पीच टू टेक्स्ट में जाके इस वेरिएबल को भी यहाँ पे लगा देते हैं। एक और टेस्ट करते हैं,
Hello. How are you feeling today?
Sad. तो ये स्पीच टू टेक्स्ट रिकग्निशन यहाँ पे ठीक हुआ सैड, और यूज़र इनपुट में एआई मशीन ने इसको ठीक डिटरमिन किया है कि इसका सेंटिमेंट भी सैड है।
Hello. How are you feeling today?
Jolly, तो कंप्यूटर ने ठीक text to speech, speech to text ठीक रिकग्नाइज किया, वर्ड था जॉली, और उसने जॉली वर्ड का एआई सिस्टम यूज़ करते हुए सेंटिमेंट भी ठीक से रिकग्नाइज किया है कि सेंटिमेंट है हैप्पी, यानी कि हमारा अभी तक जो हमने प्रोग्राम लिखा है उसका लॉजिक ठीक है। तो इसके नेक्स्ट स्टेज पे हम क्या करना चाहते हैं, हम कहना चाहते हैं कि अगर हैप्पी डिटेक्ट हुआ है यूज़र इनपुट तो चैटबॉट को क्या कहना है, और अगर सैड डिटेक्ट हुई है तो चैटबॉट को क्या कहना है। तो इसके लिए हम कंडीशनल स्टेटमेंट यूज़ करते हैं। कंट्रोल में जाके मैं एक इफ़ स्टेटमेंट ला रहा हूँ और वेरिएबल में जाके यूज़र इनपुट जो हमें टेस्ट करनी है, हम टेस्ट क्या करना चाहते हैं कि ये जो वेरिएबल है यूज़र इनपुट, फाइनली जब ये सब एआई इंजन ने चेक कर लिया तो क्या वो वेरिएबल में स्टोर्ड वैल्यू हैप्पी थी कि सैड थी। तो ये करने के लिए हम ऑपरेटर्स में जाते हैं और हम यहाँ पे इफ़ कंडीशन में ये डाल रहे हैं कि इफ़ यूज़र इनपुट वेरिएबल के अंदर वैल्यू है सैड तो क्या कहना है, और इसको मैं डुप्लीकेट कर देता हूँ और यहाँ कह रहा हूँ कि अगर यूज़र इनपुट वेरिएबल में एआई मशीन की टेस्टिंग के बाद सेंटिमेंट था हैप्पी तो चैटबॉट को क्या कहना है। और चैटबॉट को क्या कहना है इसके लिए हम फिर से टेक्स्ट टू स्पीच में जाके हम जो भी यहाँ लिखेंगे चैटबॉट वो बोलेगा। तो हम यहाँ लिख देते हैं it will soon pass, cheer up. और अगर यूज़र इनपुट वेरिएबल में हैप्पी डिटेक्ट हुआ है सेंटिमेंट तो हमारा चैटबॉट कहेगा दैट्स ग्रेट, कीप स्माइलिंग। हम अब फिर से टेस्ट करके देख सकते हैं।
Hello. How are you feeling today?
Happy,
That's great. Keep smiling. Hello. How are you feeling today?
I am very sad,
It will soon pass. Cheer up. Hello. How are you feeling today?
unhappy,
It will soon pass. Cheer up. Hello. How are you feeling today?
lousy.
That's great. Keep smiling.
तो जैसा अभी आपने देखा कि जब मैंने वर्ड लाउजी यूज़ किया, हमारा जो एआई इंजन हमने बनाया है वो इसको ठीक रिकग्नाइज नहीं कर रहा है, वो लाउजी वर्ड को हैप्पी कह रहा है, यानी कि हमारे को मशीन को फर्दर ट्रेन करने की ज़रूरत है। और अगर मैं कोई रैंडम वर्ड यूज़ करता हूँ जैसे
Hello. How are you feeling today?
House,
That's great. Keep smiling. Hello. How are you feeling today?
Door,
That's great. Keep smiling.
यहाँ क्या हो रहा है कि यूज़र जो मर्ज़ी बोले, हमारा एआई मॉडल उसको या तो हैप्पी या सैड कैटेगरी में डालता है, इवन अगर वो बहुत ही गलत है, जैसे यहाँ पर मैंने डोर वर्ड बोला और वो कह रहा है कि सेंटिमेंट हैप्पी है। इसको चेक करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं कि जो हमारा हमारी एआई मशीन है वो जब प्रेडिक्ट करती है तो वो स्कोर भी देती है। तो अगर मैं यहाँ पर डोर वर्ड डाल रहा हूँ और प्रेडिक्ट कह रहा हूँ, एआई मशीन कह रही है डोर को समहाउ वो हैप्पी से रिलेट कर रही है, बट कॉन्फिडेंस स्कोर इस प्रेडिक्शन का उसको केवल 50% है। तो हम अपने प्रोग्राम में क्या कर सकते हैं कि हम एक चेक डाल सकते हैं कि अगर कॉन्फिडेंस लेवल बिलो समथिंग है तो हम एक थर्ड कंडीशन डाल देंगे कि अगर वो confidence level below let's say 60% है तो कह देना something like I don't understand. तो योर टेक्स्ट ब्लॉक्स में एक और यहाँ पर प्रोग्रामिंग ब्लॉक है, how sure you are that text is whatever category. तो हम यहाँ कंडीशन क्या डालना चाहते हैं कि अगर यूज़र इनपुट सैड है और कॉन्फिडेंस स्कोर मोर देन 60% है, Cognimates में प्रेडिक्शन जो स्कोर है वो 0 से लेके 1 तक जाता है, तो हम कह रहे हैं 0.6 यानी 60% है, तभी ये कहना, अदरवाइज कुछ और कहना। तो इसके लिए हम ऑपरेटर्स में जाके एक एंड ब्लॉक ला रहे हैं और हम कह रहे हैं कि दो कंडीशन चेक करनी है। पहली कि अगर यूज़र इनपुट जो है वेरिएबल उसमें उसकी वैल्यू सैड है, और दूसरा कि ये जो प्रेडिक्शन स्कोर है ये मोर देन सिक्सटी परसेंट है, तो यहाँ पर हम एक ग्रेटर देन साइन लाते हैं और हम ये ये स्टेटमेंट हम बना रहे हैं कि अगर यूज़र इनपुट में वर्ड सैड है और इस प्रेडिक्शन का कॉन्फिडेंस स्कोर जो है वो 60% से, सॉरी, यहाँ हम कह रहे हैं कि how sure you are that this is sad, this is greater than 0.6। और इसी तरीके से हम इसको डुप्लीकेट करके हम कह रहे हैं कि अगर सेंटिमेंट हैप्पी है और एआई सिस्टम इज श्योर कि ये जो हैप्पी सेंटिमेंट है ये इसकी प्रोबेबिलिटी या इसका कॉन्फिडेंस स्कोर 0.6 से ज़्यादा है, तभी हम इसको फिट करते हैं, तभी कहना कि it will soon pass cheer up. And likewise यहाँ पर भी हम ये चेंज कर रहे हैं और हम यहाँ कह रहे हैं कि अगर, अब हम दो चीज़ें चेक कर रहे हैं कि अगर यूज़र इनपुट की एआई मशीन कह रही है कि सेंटिमेंट हैप्पी है और एआई मशीन का प्रिडिक्शन स्कोर 60% से ज़्यादा है, तभी कहना दैट्स ग्रेट कीप स्माइलिंग। और इन सबको फिर हमारे को एक इफ देन एल्स लूप में डालना है। तो पहली, पहला केस हमने इफ में डाला, फिर हम कह रहे हैं कि दूसरा एक और इफ देन एल्स लाके ये जो हम क्रिएट कर रहे हैं इसको नेस्टेड कंडीशनल स्टेटमेंट कहते हैं, इसको हम कह रहे हैं। तो हमने यहाँ नेस्टेड कंडीशनल स्टेटमेंट क्या बनाया कि अगर पहली कंडीशन वो चेक कर रहा है कि अगर यूज़र इनपुट वेरिएबल सैड है और इसका प्रेडिक्शन स्कोर 60% से ऊपर है, तब हमारी, हमारा चैटबॉट कहेगा it will soon pass cheer up. Likewise user input variable का जो यहाँ पे what kind of a phrase is outcome जो था वो हैप्पी है और प्रेडिक्शन स्कोर उसका मोर देन 60% है, तो वो हमारा चैटबॉट कहेगा दैट्स ग्रेट कीप स्माइलिंग। और अगर ये दोनों कंडीशन फेल हो जाती हैं कि इन जो भी वर्ड बोला गया है वो हैप्पी और सैड दोनों में ही एआई मशीन कह रही है कि confidence score is less than, uh, 60%, तब क्या कहना, तो हम वापस जाके टेक्स्ट टू स्पीच में जाके हम कह सकते हैं something like I do not understand, please try another, another phrase. अब हम अपनी, अप, अपना प्रोग्राम फिर से टेस्ट करके देख सकते हैं।
Hello. How are you feeling today?
Door,
I do not understand. Please try another phrase. Hello. How are you feeling today?
House,
I do not understand. Please try another phrase. Hello. How are you feeling today?
Jolly,
That's great. Keep smiling. Hello. How are you feeling today?
Down in the dumps.
It will soon pass. Cheer up.
तो अब जो हमारा चैटबॉट है ये काफ़ी इंटेलिजेंटली काम कर रहा है। इसका जो लॉजिक है वो मैं एक बार फिर से आपको समझा रहा हूँ कि पहले हमने टेक्स्ट टू स्पीच यूज़ करते हुए हमारे चैटबॉट ने यूज़र से पूछा hello how are you feeling today, और जो भी यूज़र का रिस्पॉन्स था उसको गेट लेटेस्ट स्पीच इस वेरिएबल में सेव कर दिया। फिर हमने अपना एआई मॉडल यूज़ करते हुए पता किया कि ये जो भी यूज़र इनपुट थी, क्या ये फ्रेज़ जो था वो हैप्पी सेंटिमेंट का था या सैड सेंटिमेंट का था। वो हैप्पी था या सैड था, इसको हमने एक और नए वेरिएबल में सेव कर लिया यूज़र इनपुट। और फिर हमने चेक किया कि अगर यूज़र इनपुट, यानी ये जो वेरिएबल है यूज़र इनपुट, इसका सेंटिमेंट एआई मशीन से चेक करने के बाद सैड था और एआई मशीन का प्रिडिक्शन स्कोर 60% से ज़्यादा था, तो हमने कहा हमारा चैटबॉट कह देगा it will soon pass, cheer up. Else user input variable की फाइनल एआई मशीन से चेक करने के बाद वैल्यू हैप्पी थी और एआई मशीन का प्रिडिक्शन स्कोर कि ये हैप्पी है मोर देन 60% था, तब हमारा चैटबॉट कह रहा था दैट्स ग्रेट, कीप स्माइलिंग। और अगर ये दोनों ही कंडीशन फेल हो जा रही थी, यानी कि सैड या हैप्पी जो भी यूज़र ने बोला वो एआई, हमारे एआई मॉडल को लगता है कि सैड और हैप्पी में उसकी prediction score less than 60% है, तब हमारा चैटबॉट कह देता है कि I do not understand, please try another phrase. So I hope chatbot के इन दो वीडियोस को देख के आपको थोड़ा समझ में आया होगा कि हम Cognimates में टेक्स्ट बेस्ड एआई इंजन को कैसे यूज़ कर सकते हैं एक सिंपल चैटबॉट बनाने में।